नमस्कार दोस्तों कुछ दिन पहले हमारे एक विवर ने बहुत बार मैसेज किया और मैसेज बहुत अच्छा था उन्होंने बोला कि सर एक ऐसी रिक्वेस्ट कर रहा हूं उसको जरूर पूरा करिएगा जरूर वीडियो बनाईएगा और वीडियो बनाईएगा बच्चों के लिए और ग्रोथ के ऊपर स्ट्रेंथ और हाइट लर्निंग पावर और फुल एनरजी और फुल एक्टिविटी बच्चों की ऐसी बनी रहे मतलब बच्चे स्वस्थ हो फिजिकली मैंटली और बहुत बढ़िया ग्रोथ हो उनकी और उनके अंदर खुब एनरजी हो डलनेस बिलकुल ना हो एक्टिविटी अच्छी हो पावरफुल हो ऐसी कोई मैडसेन बताईए तो आज हम ऐसी ही मैडसेन के बारे में आपको जानकारी देंगे होमेपैति बच्चों की एक टॉनिक के बारे में बताऊंगा तो मैं रोप्टर विक्रम आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है तो चलिए सुरू करते हैं इस टónिक का नाम है अलफा-लफा टॉनिक इस पेसली फार्मूलेटिट फॉर फॉर चिल्डरन बच्यों के लिए बनाई गई यह टॉनिक है औरगे इस आम पार को इस अच्छी पहले नुज का थे ज़नातों बच्यों का इसलीओ बच्चों के लिए इस तॉनिक कंशी की लगत चोटे बच्चे हैं जिनकी उम्र दो साल से लेकर लगबक पंदरा साल के पीच की है तो उन्हें आप ये टॉनिक दे सकते हैं बहुत ही बढ़िया टॉनिक है सबसे पहले जानते हैं कि सके अंदर कौन कौन से मैडिसें मेली हूई है ये शॉब में आपको कहां पर मिलेगी और इसकी प्राइस का सबसे पहले जानते हैं कि इसके अंदर कौन-कौन सी medicine मिली हुई है acid force मिली हुई है, यह debility को कम करती है, कमसोरी को ठीक करती है, सुस्ती को ठीक करती है दूसरी medicine है alpha-alpha, यह weight पढ़ाती है, बचों की growth के लिए बहुत ही बढ़िया medicine है इसरी medicine है avonus ativa, यह mental growth के लिए बहुत ही अच्छी medicine है और बच्चों के इंदर अगर थोड़ी anxiety रहती है, खासकर आजकल बच्चे पढ़ने में बहुत ध्यान देते हैं, competition है यह सब के कारण anxiety रहती है, और anxiety को भी ठीक करती है, avonus next medicine है China, दोस्तों, China weakness के लिए अच्छी medicine और बच्चे बार-बार बीमार होते रहते हैं, जिसके कारण बार-बार वो weak हो जाते हैं, तो तुरंत weakness ठीक करती है और तुरंत बच्चे को मजबूत करती है China next medicine है Sina, दोस्तों, पेट में कीडे होते हैं और अगर एक बार कीडे हो जाए तो क्या होता है, बच्चे की ग्रोथ अच्छे से नहीं होती, इसमें Sina भी मिली हुई है, इससे पेट में जो थोड़े-मोड़े कीडे होते रहते हैं, वो भी ठीक हो जाएंगे, जिससे दोस्तों, हैट्रस्टिस से इम्निटी पावर बढ़ती है, बच्चे की साथी साथ, पेट भी ठीक रहता है, डाइजेशन इंप्रूव होता है, जिसके कारण जो वो खाते हैं, अच्छे से पसता है, और अच्छे से सरीर में अब्सौर्ब होता है, और जिसके कारण नक्सवों हीदा इंप्रूव करती है, और पेट जो है वो बच्चे का हमेशा अच्छा रहता है, इंडाइजेशन की प्रॉब्लम नहीं होगी, काना अच्छे से पचेगा तो बच्चे की ग्रोथ होगी, और लास्ट में इसमें काली आर्स टली हुई है, काली आर्स इंफे को कम कर देती है साथ ही साथ मेंटल्ट वीकनिस मतला मानसिथ अगर बच्चा कमजोर है थोड़ा सा जो है वह मैमोरी पावर कम है या एन्जियस रहता है छट छट ही रहता है रहता है बच्चा तो बहुत ही बढ़ियां मैडसेन है ये और साथ ही बालकि भी यह बढ़ाती है, height को बढ़ाएगी, weight को भी बढ़ाएगी, और बच्चा हमेशा जो है, वो healthy feel करेगा, और immunity भी बढ़ाती है, जैसे बार-बार उसे बीमारी नहीं होती, तो all in all, यह बहुत ही बढ़िया बच्चों की tonic है, यह tonic आपको homeopathic shop में आसानी से मिल जाएगी, 110 रुपए की आती है, और 100 ml इसका quantity है, और लगबख 100 ml मालीचे की 15 दिन आराम से चल जाएगा, अब लेना कैसे है, वो मैं बतायता हूँ, पहले ही बता दिया की कहां मिलेगी, कैसे, कितनी प्राइज है, अब लेना कैसे वो मैं बतायता हूँ, तो अगर बच्चा थाई साल से पांस साल के पीच का है, तो लगबख थाई ml दिन में दो बार, सुबह शाम दीजे, खाना खाने के आधे घंटे बाद, अगर बच्चा पांस साल से बड़ा है, और पंदरा साल से छोटा है, तो लगबख उसे पांच एमेल दीजे, सुबह शाम खाना खाने के बाद, आधे घंटे बाद, बहुत ही बढ़िया मैडिसेन है, बहुत ही अच्छे रिजर्ट्स मिलते हैं, शौवे की, डब्लू एसाई की, अच्छे रिजर्ट्स मिलेंगे, भूख लगने लगे की, और खुद ही समझ में आ जाएगा, तो एक सी सी लेके देखिए, और आपको अच्छा लगे, तो इसे कंटेन्यू करते रहिए, इसको कब तक लेना है, ऐसा कुछ नहीं है, कुछ बच्चे लगबख 3-4 साल लेते हैं, कुछ बच्चे पांच महीने लेते हैं, तो कम से कम 3-4 महीने जरूर लिजए, सबसे पहले एक सी सी बच्चे को पिलाईए, लगबख 100 एमेल की आती है, 15 देन चलेगी, उसके बाद समझ में आएगा, कि आराम कितना है, उसे कैसा लग रहा है बच्चे को, अगर आपको लगए कि हाँ, अच्छा है, उसकी भूख बढ़ गई है, और थोड़ा सा एक्टिव हो गया है, तो फिर आप ये, जो सिरफ है, इसे कंटिन्यू करते रहिएगा, लगातार बच्चे को दे दे रहिएगा, तो बहुत ही बढ़िया रिजर्ट मिलेंगे, तो उसको आशा करता हूँ, कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा, और अच्छा लगा हो, तो प्लीज वीडियो के नीचे, एक लाइक का बटन देगी है, तो उसको दबाना बिल्कुन भिलेगा, और यहाँ पर एक रेट का अगर सब्सक्राइब को बटन देगे, तो उसको भी दबा दीजे, उसके बगल में एक बेल आइकन है, तो उसको भी दबा दीजे, मैं ऐसे ही नॉलिजबल होंपैथेक रिलेटेड, डिसीज रिलेटेड वीडियोज लाता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है, दोस्तों नीचे एक शेर की बटन देगे, दो ज़रूरी इस वीडियो को शेर करिएगा, और नीचे एक गमेंट सेक्षिन है,